हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Teach Coders चैनल पे। यह हमारा JavaScript का सोलहवां video है। इसमें हम Switch Case सीखेंगे। तो आइए देखते हैं Switch Case कहते किसे। Switch Case एक ऐसा स्टेटमेंट है जिसमें हम मल्टीपल कंडीशन के साथ इसके वैल्यू को चेक करते हैं। तो आइए इसका सिंटैक्स देखें। यहाँ यहाँ पर हमने Switch Case का स्विच वर्ड का यूज किया है। ये ज़रूरी लिखना होता है। और इसके इसके बाद राउंड ब्रेसेस के साथ एक्सप्रेशन का यूज किए हैं। तो इसमें हमारा एक्सप्रेशन पास होगा। उसके बाद हमारा ये केस चलते रहेगा कि जब तक कि हमारा कंडीशन चेक ना हो। ये केस के साथ ही हमारा कंडीशन चेक होगा और ये कंडीशन तब तक चलते रहेगा कि जब तक कि हमारा कोई कंडीशन ट्रू ना हो। अगर कंडीशन ये नहीं चला, सारे एक एक करके चेक करेगा। ये पहला कंडीशन यहाँ चेक किया, फिर दूसरा कंडीशन चेक करेगा, तीसरा कंडीशन चेक करेगा, और किस कोई भी नहीं मिला तो लास्ट में ये हमारा डिफ़ॉल्ट स्टेटमेंट ये चलेगा ही चलेगा। तो ये आपका Switch Case सिंटैक्स अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आइए अब हम इसका प्रैक्टिस करके देखते हैं। तो यहाँ पर हमने अपना HTML editor open कर रखा और इसके अंदर हम स्क्रिप्ट टैग का यूज किए हैं। तो आइए हम स्क्रिप्ट टैग के अंदर इसका प्रैक्टिस करके देखते हैं। सबसे पहले हम var डे नाम करके एक वेरिएबल ले लेते हैं। उसमें हम क्या करेंगे, और वैल्यू को असाइन कर दिए। ओके, अब हम क्या करेंगे, स्विच स्टेटमेंट का यूज करेंगे और राउंड ब्रेसेस के अंदर हम इसका आर्ग्यूमेंट पास करेंगे। तो डे आर्ग्यूमेंट हमने पास कर दिया। अब करली ब्रेसेस के अंदर मेरा सारा कंडीशन यूज होगा। तो पहला केस कीवर्ड के यूज करते हैं। सबसे पहले केस कीवर्ड का यूज होता है, इसमें हम वन रखते हैं। पहला वैल्यू वन रख दिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना स्टेटमेंट लिखेंगे। स्टेटमेंट में हम लिखते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और इसके अंदर हम अब कोई वैल्यू को प्रिंट करा लेंगे। तो इसमें हम करा लेते हैं today is today is Sunday. Today is, चलिए संडे बाद में लिख लेंगे क्योंकि बहुत पेस्ट कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। तो सप्ते में सात दिन होते हैं, हफ्ते में आठ दिन होते हैं। तो एक दिन तो मेरा पहले ऑलरेडी कॉपी है, तो इसी को हम कॉपी कर लेते हैं और सात बार हम पेस्ट कर लेंगे इसे। कॉपी।
पेस्ट हो गया। One bar two three four five six seven okay तो मेरा ये केस चलता है, कभी भी चलता है तो ज़ीरो से चलता है। Zero one two three four five six और सेवन ओके अब हम क्या करेंगे, अपने अपने, अपना डे के नाम लिख देंगे। तो संडे पहला अगर ज़ीरो आएगा तो संडे होगा, अगर वैल्यू वन आएगा तो मंडे हो जाएगा। मंडे मंडे अगर टू वैल्यू आएगा तो ट्यूसडे हो जाएगा, थ्री वैल्यू आएगा तो वेडनेसडे हो जाएगा, थ्री वैल्यू आएगा तो क्या हो जाएगा, वेडनेसडे। फोर्थ वैल्यू आएगा तो कौन सा होगा, थर्सडे। फिफ्थ आएगा तो कौन सा होगा, फ्राइडे। सिक्स्थ आएगा तो कौन सा होगा, सैटरडे। और लास्ट में होगा जो मेरा डिफ़ॉल्ट होगा, डिफ़ॉल्ट। इसमें हम ब्रेक का यूज नहीं करते हैं। और यहाँ पे हम लिख देंगे please valid input, please valid input okay. तो देखिए क्या हो, इसमें हमें क्या मिल रहा है, फोर्थ वैल्यू है। डे का वैल्यू क्या तो कितना है, फोर्थ है। तो ये यहाँ पे एक इस केस में फोर्थ वैल्यू मिल रहा है, तो ये इसको प्रिंट करेगा, ठीक है। तो टुडे is Thursday देख लीजिए, टुडे is Thursday. अब हम इसको कर देते हैं वन कर देते हैं, देखिए वन कर देंगे, मंडे प्रिंट होगा, हो गया मंडे प्रिंट। अगर टू कर देंगे ट्यूसडे प्रिंट हो जाएगा, हो गया। ट्यूसडे का स्पेलिंग गलत था, हम सही कर देते हैं, कोई बात नहीं, ट्यूसडे हो गया। अगर हम इसका वैल्यू थ्री कर देंगे तो क्या होगा, देखिए वेडनेसडे हो गया। अगर फोर्थ फोर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फोर्थ थर्सडे। फाइव कर देंगे तो क्या होगा, फ्राइडे। सिक्स कर देंगे तो क्या होगा, सैटरडे।
सैटरडे की भी स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे बाई होगा, टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है तो कोई बात नहीं। और सेवन कर देंगे तो क्या होगा, ये देखिए आप, सेवन कर देंगे तो मेरा प्लीज वैलिड इनपुट ये आएगा। अगर एट कर देंगे तो क्या होगा, ये भी चेक कर लीजिए। एट कर देंगे तो भी वही आएगा, प्लीज़ वैलिड इनपुट। क्यों? क्योंकि हमारा जो भी कंडीशन है सिक्स तक ही है, ये सेवन्थ लास्ट वाला वैल्यू है जो मेरा डिफ़ॉल्ट है। अगर छः तक डालेंगे तो ठीक है, और उससे आगे पीछे डालेंगे तो प्लीज़ वैलिड इनपुट। अगर हम माइनस ज़ीरो कर देते हैं, ये भी देख लीजिए, माइनस ज़ीरो कर देते हैं तो क्या होगा, प्लीज़ वैलिड इनपुट। अच्छा माइनस में ये ले लेता, कोई बात नहीं, minus zero is equal to minus zero, ठीक है। और इसी को हम स्ट्रिंग कर देते हैं, एज ए स्ट्रिंग कर देते हैं तो क्या होगा, ये देखिए, प्लीज़ वैलिड इनपुट। तो अब तक इसका क्लियर हो गया होगा आपको। तो यहाँ पे आपने स्विच के बारे में देखा, केस के बारे में देखा। आप लोग के डाउट भी होगा कि ब्रेक को हमने तो देखा ही नहीं, ब्रेक का काम क्या होता है। तो एक काम कर लेते हैं, ब्रेक को हटाई करके देख लेते हैं क्या होता है। क्या ज़रूरत है, तो खुद ही देख लेते हैं। देख लीजिए क्या होता है। ब्रेक को हमने हटा दिया, अब देखते हैं रन करके। ये देखिए, today is Friday, today is Saturday, please valid input. मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ टुडे is Friday, ये हमारा केस फोर है, फोर एंट्री, एंट्री कर रहा है, मतलब हमारा फोर केस ट्रू है। तो इसके बाद के जितने भी वैल्यू है वो प्रिंट कर रहा है। तो इसी से बचने के लिए हमारा जो कोड रन हो, जो कोड ट्रू हो वही रन करे और दूसरा कोड रन ना करे, इससे बचने के लिए हम ब्रेक का यूज करते हैं। तो आपको ब्रेक के बारे में क्लियर हो गया होगा। अब एक एग्जांपल और देख लेते हैं। इसमें हम कंडीशनल ऑपरेटर का यूज करेंगे, एंड का यूज करेंगे, ग्रेटर देन का यूज करेंगे, लेस देन का यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम ये रख लेते हैं। इसमें हम देखिए यहाँ पे हमने कमेंट में लिख रखा है, तो जीरो से सत्रह होगा तो उसको हम चा-, चाइल्ड कैटेगरी रखेंगे, और अठारह से पैंतीस होगा उसको यंग कैटेगरी में रखेंगे, तो जिसका एज चालीस से ऊपर होगा उसको हम ओल्ड के कैटेगरी में रखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम एज नाम करके एक वेरिएबल बनाते हैं, लेते हैं। उसमें हम, चलिए कोई बात नहीं, फोर है तो फोर ही रहने दीजिए। अब इसको स्विच है ना जो, इसको आप ट्रू कर देंगे। तो इसका मतलब हुआ कि स्विच के पास जैसे ही आया तो ये स्विच अपने आप रन हो गया, और ये हर हालत में सारा सारा ये रन करेगा। इसके अंदर जितने भी केस हैं केस हैं वो सारे रन होंगे ही होंगे। तो अब इस केस के अंदर ही हम अपना कंडीशन का यूज़ करेंगे। तो आइए हम केस, यहीं पे हम अपना कंडीशन का यूज़ करते हैं इसी केस के पास। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, age greater than equal to zero and and a less than equal to seventeen, तो क्या प्रिंट होगा, you are child. Okay, you are child, you are child हो गया। उसके बाद अब क्या होगा, उसके बाद देखिए 18 से 35, तो यहाँ पे हम अब यहाँ पे भी हम केस चेक करेंगे। इस केस में भी हम कंडीशन को लगाएँगे और इसमें हम क्या करेंगे, एज, एज अगर greater than equal to 18 and a less than equal to कितना, 35 है, तो आप 35 ही दे दीजिए, कोई नहीं, 35। तो यहाँ पे आप क्या प्रिंट कराएँगे, you are young, you are young. उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे अब जो भी बचा हुआ है वो इंटर होगा तो 40, मतलब कि इसमें हम चेक, चेक करा देते हैं। उसके बाद अगर कुछ उल्टा पुल्टा नंबर देगा तो कुछ डिफ़ॉल्ट में, उसके बाद डिफ़ॉल्ट में प्रिंट कराएँगे। तो इसके लिए हम करते हैं यहाँ पे, आ, अगर age less than forty, less than नहीं नहीं ग्रेटर देन ही रखिए, greater than equal to forty, चालीस अगर नंबर बड़ा, एज ज़्यादा होगा तो आपका age your, you are old. Okay, और उसके बाद हम डिफ़ॉल्ट में रखेंगे प्लीज़ वैलिड इनपुट। उसके बाद हम रन करते हैं। कंसोल एरर देख लेते हैं, प्रॉब्लम क्या है।
एज not defined हमने कहीं पे एक
का यूज़ किया है। अच्छा एज एज ठीक है। अब देख लीजिए एज are लिखा गया मिस्टेक में। मेरा
वर्ड मिस्टेक बहुत गलती होती है।
तो ये कोई बात नहीं है, देखते हैं। टाइपिंग मिस्टेक बहुत गलती है मेरी।
You are child हो गया। You are child अगर हम इसको हम ट्वेंटी फाइव करके देखते हैं, देखिए ट्वेंटी फाइव कर दिए तो यहाँ पे क्या होगा? You are young अगर हम फिफ्टी कर देते हैं
फिफ्टी।
तो क्या होगा? You are old अगर माइनस फिफ्टी कर देते हैं तो क्या होगा? माइनस
फिफ्टी कर दिए तो क्या?
क्या होगा? प्लीज़ वैलिड इनपुट देख लिए। अगर टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालिएगा। मुझे उम्मीद है कि यह video आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा video तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।